Hello guys, welcome back to YouTube channel. ये एट्थ पार्ट है जनरल अवेयरनेस सीरीज का। ये कल आना था बट uh, क्योंकि कुछ इंटरनेट कनेक्टिविटी के इश्यूज थे uh, इसलिए मैं कल इसे प्रीमियर कर नहीं पाया। तो आज ये आठ बजे प्रीमियर हो रहा है uh, और उम्मीद है आप लोग सभी लोग अब तक जुड़ चुके होंगे। एंड प्लीज रिक्वेस्ट है, आंसर कीजिएगा हर एक क्वेश्चन को, मतलब अगर आपको नहीं भी आता हो आंसर फिर भी ट्राई कीजिएगा जरूर। और लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोगों को आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। वो एक तरह से आपकी अटेंडेंस बताया कि क्या आपने कितने लोगों ने प्रीमियर देखा नहीं देखा, वो आपकी एक अटेंडेंस मार्क करेगा आपका लास्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। उम्मीद है आप लोग आ, मेरी जितनी भी बात मैंने आपको बताया आप लोगों को समझ आई होगी। एंड video को अब तक लाइक नहीं किया है तो यार लाइक कर दो और सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को। ये तो मैं रोज ही कहता हूँ पर आप शायद सब्सक्राइब करते हो, मुझे लगता नहीं है। आ, वैसे कुछ बच्चे सच में करते होंगे। एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा चैनल को, ये मत ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मत भूलिएगा। और बाकी आने वाले जितने क्वेश्चन हैं उनको तो भूलना ही नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को। तो स्टार्ट करेंगे एक बहुत इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल कोट के साथ, push yourself because no one else is going to do it for you. तो देखिए, आपका लाइफ में कोई भी गोल हो, एम हो, एम्बिशन हो, तो उसके लिए आपको खुद ही मेहनत करनी है। ऐसा नहीं होगा कि यार कोई दूसरा आपको मतलब दूसरा आपकी जगह मेहनत कर रहा होगा और दूसरा आपको कभी मोटिवेट भी नहीं कर सकता। एक बात मैं बताता हूँ, क्योंकि देखिए दूसरा आपको वो रीजन ढूंढने पर मजबूर जरूर कर सकता है आपकी लाइफ का पर्पस क्या है। मतलब उसकी बातों से आपको ऐसा जरूर लग सकता है कि हाँ मेरी लाइफ का पर्पस क्या है, मुझे ढूंढना है, पर कभी भी ऐसा नहीं होगा कि वो मोटिवेट कर देगा आपको। बिल्कुल वो मोटिवेशन जो होता है वो करीब एक दिन का चलता है। आप लोग जो यूट्यूब पे वीडियोस देखते हो, how to stay motivated, how to stay motivated during studying, ये सब चीजें आप देखते रहते हो, तो उसमें केवल आप एक दिन, मुश्किल से दो दिन इस तरह से आप मोटिवेट रहते हो। बट आप मतलब कुछ आ, मतलब मैं ये नहीं कहूंगा कि मोटिवेशन पूरी तरह से खराब चीज है, अच्छी चीज है। बट देखिए मोटिवेशन से क्या होना चाहिए कि आप अपनी लाइफ का पर्पस खुद ढूंढ लो। मतलब आपका मोटिवेशन ये मिलनी चाहिए कि आप अपनी लाइफ का पर्पस खुद ढूंढ लो। तो यही आज का कोट है कि यार कोई भी दूसरा आपको मोटिवेट नहीं कर सकता, आपको खुद को ही पुश करना पड़ेगा, खुद ही मेहनत करनी पड़ेगी, तभी आप अपना गोल अचीव करोगे। ऐसा नहीं होगा कि कोई दूसरा मेहनत करेगा तो आप अपना गोल अचीव कर लोगे। अब हम डायरेक्ट क्वेश्चंस पे आते हैं। ज्यादा बोर उम्मीद है आप लोग नहीं हुए होगे यार, आ, मतलब ठीक है, समझ गए होगे कोर्ट में मैं कहना क्या चाहता हूँ। अब शुरू करते हैं क्वेश्चंस को। तो क्वेश्चन नंबर वन सभी की स्क्रीन पर है, लैपटॉप में देख रहे हो आप, पीसी में देख रहे हो, मोबाइल में देख रहे हो, जिस सबकी स्क्रीन पर है। Who among the following introduced English education in India? तो इंग्लिश एजुकेशन इंडिया में किसने इंट्रोड्यूस करी थी आप लोगों को बताना है। ए ऑप्शन है Lord Chelmsford, B Lord Lytton, C Aurobindo Ghosh या डी थॉमस मकौले। तो देखते हैं कितने बच्चे इसका सही आंसर देते हैं। वैसे यार बहुत उम्मीद है मुझे बच्चे बता देंगे, बहुत इंटेलिजेंट लोग हैं यहाँ पर। The correct answer is option D Thomas Macaulay. और इसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा चीजें पढ़ लेते हैं।
थॉमस मैकॉले ने इंग्लिश एजुकेशन एक्ट इंट्रोड्यूस किया अठारह सौ पैंतीस में। तो देखिए जो क्वेश्चन में पूछा गया था introduced English education in India, तो इंडिया में जो इंग्लिश एजुकेशन थी वो इंग्लिश एजुकेशन एक्ट अठारह सौ पैंतीस के साथ इंट्रोड्यूस हुई और ये करी थी आपकी थॉमस मैकॉले ने। उस समय गवर्नर जनरल थे आपके विलियम बेंटिक। और English was made a medium of instructions for higher education. तो जितने हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, लाइक आपके कॉलेजेस हो गई, यूनिवर्सिटीज हो गई, वहां इंग्लिश को एक मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन बना दिया गया। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन मतलब पढ़ाई वगैरह जितनी भी होनी है इंग्लिश में ही होगी, ऐसा एक सख्त नियम ला दिया ला गए ब्रिटिशर्स। और उसके साथ साथ लास्ट पॉइंट आप देख सकते हो, oriental teaching was stopped. Oriental teaching का मतलब क्या होता है, देखिए कभी भी ध्यान रखिएगा, ओरिएंटल जहां पर भी आता है आपका, मतलब ओरिएंटल जो शब्द है इसका मतलब होता है रिलेटेड टू एशिया। तो ओरिएंटल टीचिंग का मतलब एशिया के जो ट्रेडिशंस, कल्चर, इन सब की टीचिंग थी वो रोक दी गई एशियन टीचिंग में, यानी ओरिएंटल टीचिंग की बात करूं तो इसका मतलब मतलब आप समझ सकते हो कि इंडिया की ही टीचिंग, कि इंडिया के ट्रेडिशंस, वेद, कल्चर, इनकी टीचिंग स्टॉप कर दी गई। ध्यान रखिएगा ओरिएंटल का मतलब होता है एशिया से रिलेटेड, तो एशिया से रिलेटेड जो पढ़ाई होती थी, एशिया का कल्चर, ट्रेडिशन, क्योंकि देखिए इंडिया का इसलिए नहीं बोला क्योंकि हमारे जो जावा, सुमात्रा ये सब आइलैंड्स थे, इनमें बाली का किंगडम, ये सब मतलब बहुत हिंदू या फिर और रिलीजन के भी यहाँ पर इंस्क्रिप्शंस मिलते हैं, बहुत सारी चीजें मिलती हैं यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर ओरिएंटल टीचिंग शब्द यूज किया गया है। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। और लास्ट पॉइंट आप देख सकते हो लॉर्ड विलियम बेंटिक, मतलब इसके गवर्नर जनरल थे इस समय लॉर्ड विलियम बेंटिक। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टू में, Shanti Niketan was founded by Rabindranath Tagore in. तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि शांति निकेतन रविंद्रनाथ टैगोर ने कौन से ईयर में फाउंड किया था या फिर उसकी स्थापना की थी। और option are A nineteen zero one उन्नीस सौ एक, बी उन्नीस सौ पांच, सी अठारह सौ सत्तावन एटीन फिफ्टी सेवन या डी एटीन नाइंटी टू। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को देना है। देखिए प्लीज ट्राई कीजिए कि आप मतलब सही आंसर दें हर एक क्वेश्चन का। प्लीज ये मत रखिएगा कि यार नहीं आता तो छोड़ो, हमें क्या करना है। मैं कई बच्चों को देखता हूँ कि दो तीन ही बच्चों की मोनोपोली चलती है, वही आंसर देते हैं, बाकी बच्चे जो होते हैं वो कहते हैं छोड़ो क्या फर्क पड़ता है। अब तो देखिए ऐसा मत कीजिए, अभी बताऊंगा। The correct answer is option A nineteen zero one. तो शांति निकेतन रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्नीस सौ एक में इसकी स्थापना की थी। और शांति निकेतन का मतलब होता है अबोर्ड ऑफ पीस, मतलब शांति का घर, शांति निकेतन। निकेतन हम बचपन में पढ़ते थे कि एक तरह से घर का पर्यायवाची होता है, तो निकेतन मतलब घर, तो अबोर्ड ऑफ पीस का मतलब है house of peace. And originally named as Brahmacharya Ashram. तो ओरिजिनली शांति निकेतन इसका नाम नहीं था, ओरिजिनली इसका नाम ब्रह्मचार्य आश्रम था। और टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर की मैं बात करूं तो he wanted to combine western and Indian knowledge. तो वो इंडियन और वेस्टर्न दोनों नॉलेज को कंबाइन करके एक तरह से लोगों को पढ़ाना चाहते थे ताकि वो वेस्टर्न आइडियाज को भी लोग अपनाएं, उसके साथ साथ अपने इंडियन कल्चर ट्रेडिशन इनको भी ना भूलें।
अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में, ब्रह्मो समाज वाज फाउंडेड बाय। तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि ब्रह्मो समाज की खोज किसने की थी, आ, किसने स्थापना की थी आप कह लो। Your options are A Dayanand Saraswati, B Raja Ram Mohan Roy, C I C Vidyasagar या डी ज्योतिराव फूले। आ, तो दयानंद सरस्वती की हम बात करें तो इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी और आईसी विद्यासागर ने विडो रिमैरिज के लिए कई सारे स्टेप्स लिए थे, मतलब विडो रिमैरिज एक तरह से एक्शन में लाने के लिए, क्योंकि उनका मानना था कि जो विडोज हैं उनको भी रिमैरिज का हक होना चाहिए। एंड ज्योतिराव फुले ने कई डिप्रेस क्लासेस के लिए, weaker classes, socially economically weaker classes के लिए बहुत, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए बहुत काम किया। और इसका करेक्ट आंसर है आपका बी राजा राम मोहन रॉय। वैसे यार आप लोग भी कभी कभी सोचते हो कि मैं कहाँ बात कर ले रहा हूँ, क्योंकि ब्रह्मो समाज की बात हो रही थी, मैंने आपको दयानंद सरस्वती के बारे में बता दिया, आईसी विद्यासागर के बारे में बता दिया, ज्योतिराव फुले के बारे में बता दिया। तो यार to be very honest, history पता है समझने की ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है कि एम सी क्यू में ही मैंने आपको तीन चार चीजें साथ में बता दी, तो इससे क्या होगा कि आपको कई बच्चों को याद रहेगी ये चीज आगे भी। अगर मतलब कल के दिन भी ऐसा, मतलब कुछ बच्चे तो होंगे जो भूल जाएंगे, देखिए आपकी गलती नहीं है यार, होता है अगर हम रिवाइज ना करें चीजों को, बट कुछ बच्चों को आ, मतलब लाइफ टाइम भी चीजें याद रहती हैं। इस तरह से हम मजाक करें, मजाक से पढ़ाएं, अगर आ, मजाक का मतलब ये नहीं कि हम आ, एक तरह से हर चीज में मजाक करें, मेरा कहने का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे। तो इसका करेक्ट आंसर है आपका बी राजा राम मोहन रॉय। और एक और चीज, Sati was banned in eighteen twenty nine. तो राजा राम मोहन ने मोहन रॉय ने बहुत कंटिन्यूअस एफर्ट्स किए सती बैन करने के लिए भी, एंड एटीन ट्वेंटी नाइन में फाइनली सती प्रथा जो थी आपकी बैन कर दी गई। And he wanted to spread western education. Raja Ram Mohan Roy western education को एक तरह से स्प्रेड करना चाहते थे, फैलाना चाहते थे, क्योंकि uh, जो इंडियन कन्वेंशनल आइडियाज थे कि बेसिकली वो इंडिया के कल्चर एंड ट्रेडिशन पे क्वेश्चन नहीं कर रहे थे, बट वो उन नॉर्म्स पे क्वेश्चन कर रहे थे, उन रेगुलेशंस रूल्स पे क्वेश्चन कर रहे थे जिनमें ये था कि यार विमेन जो है उनको रिमैरिज का हक नहीं है, उनको सती प्रथा फॉलो करनी है, तो इनके अगेंस्ट थे, इसलिए ये वेस्टर्न एजुकेशन फैलाना चाहते थे ताकि लोग नए आइडियाज को अडॉप्ट करें। क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं, who among the following founded self respect movement. Self respect movement किसने फाउंड किया? Your options are M G Ranade, B M G Ramachandran, C E V Ramaswamy Naicker या डी बी आर अंबेडकर। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। The correct answer is option C E V Ramaswamy Naicker. अब तो सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट की हम थोड़ा जानते हैं कि क्या था ये। तो सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट की हम बात करूं तो it was initiated by non Brahmins, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, who were wealthy and educated. तो जितने भी साउथ के आपके नॉन ब्राह्मण्स थे, साउथ इंडियंस स्पेशली, क्योंकि self respect movement south India में ही शुरू हुआ था, तो जितने वेल्दी एंड एजुकेटेड, जो पढ़े लिखे नॉन ब्राह्मण्स थे, उनका ये मानना था कि जो ब्राह्मण्स हैं वो आर्यंस हैं। मतलब जितने नॉर्थ इंडिया वाले, आपने नॉर्थ वर्सेस साउथ कई बार सुना भी होगा कि एक फाइट चलती है नॉर्थ इंडिया साउथ इंडिया, तो इन्होंने कहा कि जो ब्राह्मण्स हैं वो आर्यंस हैं, मतलब वो बाहर से आए हैं, यहाँ के पहले से रहने वाले हैं नहीं, उन्होंने हमारी कंट्री में आए और उन्होंने कब्जा कर लिया हमारी कंट्री पे, सेंट्रल एशिया से आए हैं। और उन्होंने कहा कि जो हम द्रविडियंस हैं, मतलब जो तमिलनाडु के द्रविडियंस हैं, या, या फिर साउथ इंडिया के द्रविडियंस आप कह लो कह लीजिए, ये इंडिजिनस है, मतलब ये पहले से थे, इनका पूरा इंडिया में रूल था, बट आर्यंस बाहर से आए, इन्होंने इनको नॉर्थ इंडिया से नीचे वापस मतलब विंध्यास सतपुड़ा रेंज से नीचे एक तरह से भेज दिया, मतलब इनको हरा के उनको डिफीट करके नीचे भेज दिया। इनका ऐसा मानना था कि जो ब्राह्मण है वो इंडिजिनस नहीं है, और इन्होंने मतलब जो सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट था इन्होंने क्रिटिसाइज किया आपकी मनुस्मृति, जिसमें हिंदुइज्म के जितने भी लॉज रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं ये सब हैं, रामायण और भगवत गीता तो आप लोग जानते ही हैं, इन सबको इन्होंने क्रिटिसाइज किया। उसके साथ साथ आपके जितने ब्राह्मणिकल टेक्स्ट थे, चाहे आपका धर्म सूत्र हो या धर्मशास्त्र हो, उन सबको इन्होंने क्रिटिसाइज किया। तो I hope आप लोगों को क्लियर हुआ हो। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे, which of the following mission is founded by Swami Vivekananda. तो इसका आंसर आप लोग आता है तो जल्दी जल्दी बता दीजिए। The options में दे रहा हूँ। Your options are A Shri Ramchandra Mission, B Vivekananda Mission, C Cambridge Mission या डी रामकृष्ण मिशन। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी रामकृष्ण मिशन। तो देखिए इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। स्वामी विवेकानंद का रियल नेम था आपका नरेंद्र नाथ दत्ता, ध्यान रखिएगा इस बात को। And he spread Vedanta philosophy. अब वेदांता फिलोसफी कई बच्चों को याद नहीं होगा क्योंकि उन्होंने फर्स्ट और सेकंड पार्ट देखा नहीं होगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं बता देता हूँ। देखिए इंडियन फिलोसफी के सिक्स स्कूल्स हैं या सिक्स डिसिप्लिन आप कह लो या सिक्स पार्ट्स कह लो, उनमें एक फिलोसफी का जो स्कूल है उसको हम वेदांता कहते हैं या उत्तर मीमांसा। उत्तर मीमांसा कह लो या वेदांता कह लो, बात एक ही है। It is one of the six schools of Indian philosophy. और जैसा कि आप सब देख सकते हो वेदांता हाइफन उत्तर मीमांसा, मतलब ये दोनों एक ही चीज है। अब ये मत कहना कि सर इक्वल टू क्यों लगाया अगर एक ही चीज है, वो डैश ही लगा दिया, कोई बात नहीं। और एक और चीज मैं बताऊं तो इसके फाउंडर आपके कोनाड थे, कई जगह इन्हें कन्नड़ भी कहा जाता है, कोनाड। मैं बात कर रहा हूं आपके उत्तर मीमांसा स्कूल ऑफ फिलोसफी की। तो इसका correct answer question number five का है आपका डी रामकृष्ण मिशन। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। Question number six, the longest international border lies between which two countries? Your options are A India and Bangladesh, B U S A and Canada, C Australia and New Zealand या डी चाइना एंड इंडिया। तो सबसे लंबा इंटरनेशनल बॉर्डर किन दो कंट्रीज के बीच पड़ता है? अब देखते हैं कितने बच्चे इसमें इंडिया एंड बांग्लादेश लगाते हैं आंसर। अब देखते हैं, उसके बाद में बताऊंगा कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। देखिए इसका करेक्ट आंसर है आपका U S A and Canada. India and Bangladesh इसलिए नहीं हुआ भाई लोग क्योंकि वो इंडिया के नेबर्स की जब बात होती है तब हम कहते हैं कि इंडिया का नेबरिंग नेबरिंग कंट्रीज में सबसे बड़ा जो लैंड बॉर्डर है वो बांग्लादेश के साथ है। अब यहाँ पर ये इंटरनेशनल बॉर्डर मतलब वर्ल्ड की बात कर रहा था, तो वर्ल्ड में सबसे लंबा इंटरनेशनल बॉर्डर ध्यान में रखना यू एस ए और कनाडा का है, और इसको हम कहते हैं फोर्टी नाइन पैरेलल। मतलब जैसे रेड क्लिफ लाइन हो गई हमारी, ड्यूरैंड लाइन हो गई, ड्यूरैंड लाइन सुना होगा आप लोगों ने, मैकमोहन लाइन हो गई, उसके बाद आपकी आती है फोर्टी नाइन पैरेलल। ये भी एक इस तरह की बाउंड्री है, ये सेपरेट करती है आपकी यू एस ए और कनाडा को। और शॉर्टेस्ट की मैं बात करूं, शॉर्टेस्ट इंटरनेशनल बॉर्डर है आपका इंडिया एंड श्रीलंका, जो एडम्स ब्रिज जिसको हम हमारे मतलब महा मतलब रामायण में सॉरी एक तरह से वो कहा गया है आपका राम सेतु, एडम्स ब्रिज जिसको आज कहा जाता है एडम्स ब्रिज, वही है shortest between India and Sri Lanka.
Question number seven, the earth is at its maximum distance from sun on. तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि जो धरती होती है हमारी पृथ्वी, वो सूरज से आ, मतलब किस दिन सबसे फारदेस्ट होती है, सबसे दूर होती है। और options are A January three, B July four, C September twenty one या डी जून ट्वेंटी वन। और इनका नाम भी बता जी बता दीजिए अगर आपको पता है कि इनको क्या कहते हैं, एक टर्म्स होती है इनकी। The correct answer is option B July four. तो अर्थ सन से मैक्सिमम डिस्टेंस पे आपकी फोर्थ जुलाई को होती है एंड मिनिमम डिस्टेंस सबसे पास आपकी थर्ड जनवरी को होती है। और जो आ, मैं बता रहा था आप लोगों को टर्म्स, तो जुलाई फोर को जब अर्थ सबसे दूर होती है आपके सूरज से उसको हम एपहीलियन कहते हैं, और जब सबसे पास होती है जनवरी थ्री को उसको हम कहते हैं perihelion. Question number eight, Nokrek national park is situated in. तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है नोक्रेक नोक्रेक नेशनल पार्क किस स्टेट में है। Your options are A Meghalaya, B Assam, C Odisha या डी तमिलनाडु। तो इसका करेक्ट आंसर पांच सेकंड है आप लोगों के पास, तब तक मैं थोड़ी बकवास कर लेता हूँ। बकवास मतलब आप लोगों को याद ये याद दिला देता हूँ कि नोक्रेक नेशनल पार्क आप लोगों का आ, मतलब किस साल की एनसीईआरटी बुक में था। तो जितने ह्यूमैनिटीज वाले उनके लिए मैं साफ साफ कह दूं कि इलेवेंथ की आपकी जो बुक थी उसमें नोक्रेक नेशनल पार्क आपका दिया था। अब आपने पढ़ा नहीं पढ़ा वो आप पर डिपेंड करता है। अभी मैं इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ। The correct answer is option A Meghalaya. तो उम्मीद है जितने लोगों ने पढ़ा होगा अच्छे से उनको पता होगा। और यहाँ की जो मतलब फेमस एनिमल्स हैं इस नेशनल पार्क के, they are red panda, Asian elephant and tiger etcetera. तो क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर, wild life protection act was implemented in which year. तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट किस साल इंप्लीमेंट किया गया है आप लोगों को बताना है। Your options are A nineteen eighty six, B nineteen seventy two, C nineteen ninety two या डी टू थाउजेंड फाइव। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को देना है, आप ही लोगों को देना है। The correct answer is option B nineteen seventy two. तो देखिए ध्यान रखिएगा, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आपका नाइनटीन सेवेंटी टू में आया, नाइनटीन एटी सिक्स में आपका एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया था। तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि नाइनटीन सेवेंटी टू में आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया और नाइनटीन एटी सिक्स में आपका एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट आया और नाइनटीन नाइंटी टू में आपका फेमस प्रोजेक्ट एलिफेंट आया। अब आप नीचे कमेंट करके बताइए कि प्रोजेक्ट टाइगर किस साल इंप्लीमेंट किया गया। ये मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन दे रहा हूँ, देखते हैं कितने बच्चे ध्यान से देख रहे हैं। मुझे नीचे पता चल जाएगा कि जितने लोगों ने आंसर दिया होगा वही केवल ध्यान से देख रहे होंगे वीडियो को। तो अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। उम्मीद है आप लोगों का इसका इसका आंसर आता होगा, और नहीं भी आता तो यार कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहीं पर हम अपने डाउट्स भी सॉल्व करेंगे। तो which is the longest river in the world पूछ रहा है। Your options are A Amazon, B Nile, C Ganga या डी यांगसे। तो देखिए लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट में कई बच्चों को दिक्कत आ जाती है, तो मैं आप लोगों को क्लियर कर दे कर दूं कि देखिए लॉन्गेस्ट रिवर वो होती है जिसकी लेंथ सबसे बड़ी हो, और लार्जेस्ट रिवर वो होती है जिसका पानी जिसमें पानी सबसे ज्यादा हो, मतलब जिसमें आप हाँ वॉल्यूम कह सकते हो कि पानी सबसे ज्यादा हो उसको हम लार्जेस्ट कहते हैं, और लॉन्गेस्ट जिसकी लेंथ सबसे ज्यादा हो। तो लाइक इंडिया में हम कहते हैं कि लार्जेस्ट मतलब लॉन्गेस्ट जो आपकी रिवर है वो गंगा है, बट जब बात आती है लार्जेस्ट की तो वो ब्रह्मपुत्र है, क्योंकि ब्रह्मपुत्र का पानी बहुत ज्यादा है, मतलब volume of water is more than any other river in India. तो वर्ल्ड में आपको बताना था, खैर हम बहुत दूर चले गए डिस्कस करते करते, पर कोई नहीं, पढ़ाई की बात कर रहे, कोई फालतू बात नहीं कर रहे। The correct answer is option B Nile, largest Amazon है, आप लोग जानते हैं।
Question number eleven, ninety second constitutional amendment in two thousand three is related to, your options are A, change the description of India from a sovereign democratic republic to a sovereign socialist secular democratic republic. तो यार ये इंदिरा गांधी के टाइम पर हुआ था, मैं आप लोगों को बता दूं, याद भी आ जाएगा political science वाले बच्चों को, कोई नई चीज नहीं है। जब मतलब कॉन्स्टिट्यूशन एक बार, मतलब जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, वो एक अमेंडमेंट एक्ट आया था। अब आपको बताना है जो पूछा गया क्या वो है नहीं है। अब यार डिस्क्राइब तो मैं ज्यादा नहीं करूंगा, समझ जाना। बी है inclusion of Maithili, Dogri, Bodo and Santhali in the eighth schedule of Indian constitution. C gave Nagaland the status of state and made special provisions for it. या D reduction in the voting age from twenty one to eighteen years. तो इसका करेक्ट आंसर आप लोगों को देना है। और हाँ, एक और चीज मैं कहूंगा, जितने भी ऑप्शन आप लोग यहाँ पर देख रहे हो प्लीज गूगल करके एक बार इनको सर्च करना कि जितने मतलब इसका आंसर के अलावा जितने ऑप्शन है वो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, और उसको कहीं पर लिख लेना या फिर अपने दिमाग में अगर आप लोगों को अच्छे से लर्न हो जाता है तो it's well and good, आप एक बार उसको जरूर देख लेना कि जितने दूसरे ऑप्शन है वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का नंबर, उनका कौन सा नंबर है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का, क्योंकि जितने भी ऑप्शन है बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम आंसर की बात करें तो the correct answer is option B, inclusion of Maithili, Dogro Dogri, Bodo, Santhali in the eighth schedule of Indian constitution. एक और चीज ध्यान रखिएगा कि लैंग्वेजेस हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की एट्थ शेड्यूल में आती है, और जो नाइंटी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था उसमें मैथिली, डोगरी, बोडो एंड संथाली को ऐड किया गया। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपकी स्क्रीन पर, the concept of judicial review in our constitution has been taken from the constitution of. तो यार हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो एक जुडिशियल रिव्यू का एक कॉन्सेप्ट है कि अगर आपको सरकार की कोई पॉलिसी समझ ना आए, ये मैं बेसिक चीज बता रहा हूँ, political science वाले बच्चे प्लीज नीचे कमेंट करके ये मत कहना कि सर इसमें ये ये क्लॉजेस भी हैं, ये भी है, ये भी है, वो आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर है। आप चाहो तो नीचे कमेंट कर देना यार, बहुत लोगों की हेल्प हो जाती है, मेरी भी हो जाएगी। तो जुडिशियल रिव्यू का जो कॉन्सेप्ट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सी कंट्री से लिया गया है आप लोगों को बताना है। ऑप्शंस आप लोग देख सकते हो, इसका करेक्ट आंसर देना है आपको, क्या यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, आयरलैंड या यू एस ए। तो जल्दी से लाइव चैट में बता दो इसका आंसर, देखते हैं कितने लोग सही दे पाते हैं। The correct answer is option D, U S A. तो जुडिशियल रिव्यू का कंसेप्ट हमने यू एस ए से लिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपकी स्क्रीन पर, which session of Indian National Congress was marked by the demand for Purna Swaraj. तो इस क्वेश्चन में आप लोगों को बताना है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का वो कौन सा सेशन था जिसमें पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट सेल्फ रूल इसकी मांग की गई थी। और options are A Belgaum session, B Ahmedabad session, C Lahore session या डी नागपुर सेशन। तो उसका करेक्ट आंसर आप लोगों को बताना है। अब प्लीज ये तुक्का, मतलब इस लॉजिक से तुक्का मत मारना, एक अच्छा तुक्का आप लोग मार सकते हो, एक अच्छा गेस। ये मत कहना कि बेलगांव सेशन में सेशन लिखा है तो उसको हम आंसर कर देंगे, ऐसा बेलगांव सेशन उसका आंसर नहीं है, अभी बता दूं। वैसे बहुत बेसिक क्वेश्चन है और इसका ईयर है nineteen twenty nine. The correct answer is option C Lahore, Lahore session nineteen twenty nine. Question number fourteen पे आते हैं, the age of a candidate for the office of the president of India should not be less than. तो यार इस क्वेश्चन में आप लोगों को बताना है कि जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होते हैं, मतलब इंडिया का प्रेसिडेंट बनने के लिए मिनिमम कितनी एज होनी चाहिए। Your options are A twenty five, B thirty, C thirty five या डी एटीन।
So your correct answer is, आप लोगों को देना है, मैं नहीं बताऊंगा, वैसे जिन लोगों को नहीं आता उनको मैं जरूर बताऊंगा, ये बात मैं कर रहा था जिन लोगों को नहीं आता। The correct answer is option C thirty five. तो देखिए समझिएगा इस चीज को, लोकसभा का मेंबर बनने के लिए मिनिमम एज आपकी ट्वेंटी फाइव होनी चाहिए। बी ऑप्शन थर्टी, राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए आपकी मिनिमम एज थर्टी होनी चाहिए, और सी थर्टी फाइव, प्रेसिडेंट बनने के लिए आपकी कम से कम थर्टी फाइव एज होनी चाहिए, और डी एटीन, वोट करने के लिए आपकी मिनिमम एज एटीन होनी चाहिए। Question number fifteen, in which country did anti Gaddafi movement originate? तो क्वेश्चन आएगा कि एंटी गद्दाफी मूवमेंट क्या था आप लोगों का। तो देखिए जो एंटी गद्दाफी मूवमेंट था ये लीबिया में हुआ था। अब आंसर तो मैं क्या बताऊं, आंसर आप लोगों को पता होगा जितने लोगों को आता है, लीबिया में स्टार्ट हुआ था। तो इसमें जो एक रूलर थे गद्दाफी, गद्दाफी गवर्नमेंट थी, उसके खिलाफ लोगों ने एक एंटी गद्दाफी मूवमेंट निकाला कि मतलब इस गवर्नमेंट को हमें हटाना है। और मैं बता दूं आप लोगों को, जो एक गद्दाफी एक रूलर का नाम है, मतलब एक आपके उन्होंने खुद को मतलब मोनार्की हटा के खुद को एस्टेब्लिश कर लिया था कि मैं लीबिया का नया मतलब एक तरह से आप कह सकते हो कि रूलर हूँ। उन्होंने मोनार्की को हटा दिया था जो गद्दाफी थे। तो लोग उनसे बिल्कुल खुश नहीं हुए क्योंकि क्या नाम कहते हैं, उन्होंने बहुत सारा करप्शन हो गया एंड टेररिज्म, इन सब चीजों को प्रमोट किया। तो लोगों ने एक एंटी गद्दाफी मूवमेंट स्टार्ट किया उनके विरोध में, जिसमें उनको एक तरह से आ, ए, मतलब उनकी पोस्ट से हटाया और उनका उनको मार दिया गया गद्दाफी जो थे, क्योंकि वो इतने अच्छे पर्सन नहीं थे। आप लोग सोचोगे कि क्यों मारा, तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी लीबिया। और जितने political science वाले बच्चे हैं, जो टॉपर्स हैं या फिर जितनों के भी अच्छे मार्क्स हैं, उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने पढ़ा है एंटी गद्दाफी मूवमेंट के बारे में, ये मुझे पता है, तो कृपया नीचे कमेंट करके बता दें कि एंटी गद्दाफी मूवमेंट में क्या था। ये मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है महेंद्र से, क्योंकि और लोग तो आंसर करते नहीं है। वैसे बहुत लोग हैं यहाँ जो आंसर बहुत अच्छा दे सकते हैं, बट पता नहीं क्यों शर्माते हैं, और कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बढ़ते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आज तो सभी आंसर दे देंगे। तो इसका करेक्ट आंसर है D Libya. Question number sixteen, golden revolution is related with, your options are A petroleum, B overall development of agriculture and elite sector, C fruits production horticulture या डी ऑयल सीड प्रोडक्शन। तो गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? आप लोगों ने ग्रीन रेवोल्यूशन पढ़ा, आप लोगों ने ब्लैक रेवोल्यूशन पढ़ा होगा जिसमें पेट्रोलियम का इस्तेमाल था, आ, मतलब पेट्रोलियम के प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना था। अब आपको बताना है गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, तो उसका करेक्ट आंसर ज्यादा कंफ्यूज नहीं करता हूँ, is fruits production and horticulture. Horticulture में आपके मतलब एक तरह से फ्रूट्स का प्रोडक्शन हो गया एंड जितने भी सेरिकल्चर हो गए, हॉर्टिकल्चर का मतलब होता है कि आपके जिसमें बी कीपिंग आ गया, शहद बनाना और भी कई सारी जितने एक्टिविटीज होती हैं जैसे फ्लोरिकल्चर, वो सब आपके हॉर्टिकल्चर में आ जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है option C fruits production and horticulture. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। Which of the following is the oldest tennis tournament? तो जितने लोग टेनिस खेलते हैं, वैसे काफी कम लोग खेलते हैं, बट अगर कोई है अभी देख रहा है टेनिस प्लेयर मतलब जो खेल चुका है, वो उसका आंसर बताए कि ओल्डेस्ट टेनिस टूर्नामेंट कौन सा है। और options are A Wimbledon, B French Open, C U S Open या सी या डी ऑस्ट्रेलियन ओपन। तो उसका करेक्ट आंसर है A Wimbledon. तो विंबलडन सबसे ओल्डेस्ट टेनिस टूर्नामेंट है। डेट देख लेते हैं। विंबलडन आपका अठारह सौ सतहत्तर में स्टार्ट हुआ था सबसे पहले, उसके बाद आया आपका यू एस ओपन अठारह सौ इक्यासी में, फिर आपका फ्रेंच इन अठारह सौ इक्यानवे, एंड सबसे रिसेंट मतलब सबसे रिसेंट जो टूर्नामेंट आया टेनिस का it is Australian open जो हुआ आपका नाइनटीन ओ फाइव में। और ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करूं तो जनवरी में खेला जाता है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल तो नहीं बट एक इंपॉर्टेंट सिटी मेलबर्न में। सेकंड फ्रेंच ओपन ये आपका पेरिस में होता है, मई टू जून खेला जाता है। एंड विंबलडन आपका लंदन में खेला जाता है, जून टू जुलाई के बीच ये होता है। एंड यू एस ओपन आपका अगस्त टू सितंबर में होता है और ये होता है आपका न्यूयॉर्क में। तो अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पे, which of the following disease is caused by rubella virus. तो उसका करेक्ट आंसर आप लोगों को देना है। बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आप लोगों को उसका आंसर आता ही हो, पर एक ट्राई जरूर दीजिएगा। Your options are A small pox, B chicken pox, C rabies या डी मीजल्स। तो बहुत इजी इसका आंसर है। अगर आप लोगों ने स्कूल टाइम में भी एक बार गवर्नमेंट ने स्कीम चलाई थी कि स्कूल के जितने बच्चे हैं उनको इसकी वैक्सीन लगनी चाहिए, तो एक आप लोगों को कार्ड भी मिला होगा, अगर कुछ बच्चों को याद हो तो, खसरा रुबेला टीका करके। ज्यादा मैं मजाक नहीं करूंगा। मतलब correct answer is option D measles. तो इस तरह का चीजें ध्यान में रखिएगा कि रुबेला वायरस आपका आ, मतलब मीजल्स होता है रुबेला वायरस से। Question number nineteen, who wrote the Indian text Natyashastra. तो नाट्यशास्त्र किसने लिखा? अब ये बहुत इजी क्वेश्चन आ गया है, उम्मीद है सभी इसका आंसर दे देंगे। Your options are A Bharat Muni, B Banabhatta, C Surdas या डी भावभूति। तो इसका करेक्ट आंसर है option A Bharat Muni. Question number twenty, who founded the Marathi newspaper Kesari in eighteen eighty one. तो मराठी न्यूज़पेपर जो केसरी है उसके फाउंडर कौन थे, उनका नाम आप लोगों को बताना है। Your options are A Bal Gangadhar Tilak, B Lala Lajpat Rai, C I C Vidyasagar या डी गोपाल कृष्ण गोखले। तो बहुत इंटेलिजेंट बच्चे जो हैं प्लीज इसका आंसर दे दें, और ये बहुत इजी क्वेश्चन है, सब इसका आंसर दे देंगे। The correct answer is option A Bal Gangadhar Tilak. तो अब हम आते हैं ऐसे क्वेश्चन पे जिसका मैं हर video के लास्ट में कहता हूं कि आप लोग आंसर नहीं देंगे, बट कोई बात नहीं, आज ये मैंने बोल दिया कि अटेंडेंस स्लिप है आप लोगों की, अगर आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दोगे इसका मतलब आपने video को देखा और आपको पसंद आया। Your options are, question है पहले, poverty and the un British rule was authored by, मतलब एक बुक है आपकी poverty and the un British rule, इसके लेखक कौन है? Your options are A Amartya Sen, B Dadabhai Naoroji, C V K R V Rao या डी आर सी देसाई। तो इसका आंसर मैं बिल्कुल नहीं दूंगा। और एक और चीज, लाइव चैट में अगर आपको आता है प्लीज लाइव चैट में इसका आंसर देके एक तरह से और बच्चों जिनको नहीं आता है उनका प्लीज ये मत कीजिएगा कि आप लाइव चैट में बता दें। फिर क्या होता है कि देखिए जो और लोग जुड़े होते हैं जिनको आंसर नहीं पता वो कहते हैं अच्छा ये है, तो वो मतलब गूगल भी नहीं करते, तो उनको याद नहीं रहेगा, मतलब उनको दिमाग में रिमेंबर ज्यादा समय तक नहीं कर पाएंगे। उन्होंने आज अगर आप लोगों ने लिख दिया लाइव चैट में कि इसका करेक्ट आंसर क्या है, वैसे मैं जानता हूँ कई बच्चों को पता होगा, तो आप लाइव चैट में मत लिखिएगा कि जितने बच्चे जुड़े हैं वो खुद ढूंढेंगे, कुछ एक्स्ट्रा भी पढ़ेंगे तो उनकी हेल्प होगी। आ, मेरा ये नहीं है कि यार उनको कुछ हेल्प ना हो, देखिए सबकी हेल्प होनी चाहिए, सबका साथ सबका विकास जैसा मोदी जी कहते हैं। आ, तो आखिर में video को एंड करेंगे। I hope आप लोगों को video पसंद आया हो। प्लीज़ video को लाइक कर दीजिएगा और शेयर चैनल को करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं कि मैं ट्वेल्थ के जितने भी और आ, मतलब सब्जेक्ट्स हैं उनके वीडियोस अपलोड करना शुरू करूं, क्योंकि मेरे पास आ, पिछले दिनों कई नए बैच के बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही है, मेल आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि सर प्लीज़ ये वाला स्टार्ट कीजिए, भैया प्लीज़ ये वाला पढ़ाओ। तो देखिए मैं उनको भी स्टार्ट करूंगा। तो आज general awareness के जितने भी फैन हैं, मतलब जो चाहते हैं general awareness सीरीज कंटिन्यू रहे, प्लीज इस video को अधिक से अधिक शेयर करें, अपना व्हाट्सएप स्टेटस लगाएं, इसको इंस्टाग्राम की स्टोरी में ऐड करें या फेसबुक स्टोरी में, सब इसको बताएं कि general awareness हम यहाँ से पढ़ रहे हैं। अगर आपने ऐसा किया तो ये general awareness सीरीज आगे कंटिन्यू लंबे समय तक रहेगी। So this was all for this video, thank you.